Hello students, welcome to my channel. Students, आज की यह डिक्टेशन 45 वर्ड पर मिनट की गति से तैयार की गई है। स्टूडेंट्स, डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। चार, तीन, दो, एक, स्टार्ट। आवेदकगण के द्वारा कोई अपराध कारित नहीं किया गया है, कॉमा उन्हें झूठा फंसाया गया है, पूर्ण विराम। उक्त प्रकरण कारित नहीं किया गया है, कॉमा उक्त प्रकरण में आवेदकगण के पिता सह आरोपी अमृतलाल को इस न्यायालय द्वारा जमानत का लाभ प्रदान किया गया है, पूर्ण विराम। आवेदकगण भी समानता के आधार पर जमानत के पात्र हैं, पूर्ण विराम। आवेदकगण का पूर्व का आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है, पूर्ण विराम। आवेदकगण के पिता के स्वामित्व एवं आधिपत्य की कृषि भूमि को रंजिशवश दबाव में आकर पुलिस के सहयोग से फरियादीगण खरीदना चाहते हैं, कॉमा जिस पर आवेदकगण के पिता तैयार नहीं हैं, पूर्ण विराम। इस कारण से उन पर झूठा प्रकरण पंजीबद्ध करवाया गया है, पूर्ण विराम। प्रकरण के फरियादी द्वारा घटना भीड़भाड़ के कारण घटित होना बताया गया है, किंतु पुलिस के द्वारा रंजिशवश आवेदकगण को फंसाया गया है, पूर्ण विराम। जबकि वास्तविकता यह है कि आवेदकगण के पिता का एक सिविल मामला न्यायालय में विचाराधीन है, कॉमा, जिसमें उन्हें स्टे प्राप्त होने के कारण यह प्रकरण पंजीबद्ध किया गया है। पूर्ण विराम। आवेदकगण बेनाम जिले के स्थायी निवासी हैं तथा जमीन खरीदकर कृषि व्यवसाय कर रहे हैं, कॉमा, जिसकी रंजिश उक्त प्रकरण में पुलिस रखती है, जिस कारण आवेदकगण को संलिप्त किया गया है। पूर्ण विराम। आवेदकगण मूल रूप से बेनाम जिले के स्थायी निवासी हैं, कॉमा, उनके भागने, कॉमा, फरार होने एवं साक्ष्य को प्रभावित करने की कोई संभावना नहीं है। पूर्ण विराम। यदि आवेदकगण को जमानत का लाभ दिया जाता है तो वह न्यायालय द्वारा अधिरोपित समस्त शर्तों का पालन करेंगे एवं वह न्यायालय द्वारा अधिरोपित समस्त शर्तों का पालन करेंगे एवं नियमित रूप से उपस्थित होते रहेंगे। पूर्ण विराम। इसके अलावा आवेदन पर तर्क के समय आरोपीगण के विद्वान अधिवक्ता ने यह तर्क भी प्रस्तुत किया कि फरियादी पक्ष ने पुलिस से मिलकर दो मामले पंजीबद्ध कराए हैं, कॉमा जिनमें से एक वर्तमान मामला है, कॉमा जो अभियोजन घटनाक्रम बताया जा रहा है, कॉमा ऐसा घटनाक्रम नहीं हुआ पूर्णविराम अपितु फरियादी पक्ष ने ही मारपीट की है पूर्णविराम इसलिए आवेदक गण को नियमित जमानत पर छोड़े जाने की प्रार्थना की गई है पूर्णविराम। राज्य की ओर से अतिरिक्त लोक अभियोजक ने आरोपीगण को जमानत दिए जाने का विरोध किया और जमानत आवेदन निरस्त किए जाने की प्रार्थना की गई पूर्णविराम। प्रस्तुत आपराधिक प्रकरण का परिशीलन किया गया पूर्णविराम। आवेदकगण आरोपीगण की ओर से प्रस्तुत लिखित तर्क एवं प्रस्तुत दस्तावेजों का परिशीलन किया गया पूर्णविराम। अभियोजन मामले को यदि देखें तो जब फरियादी दिनेश सिंह ठाकुर अपने गांव से बस में बैठकर जा रहा था पूर्णविराम। शाम को पाँच तीस बजे बाईपास चौराहे पर जब बस से सवारी उतरी, कॉमा तो वहां आवेदक आरोपी अमृत सिंह एवं उसके लड़के शैलेंद्र व नरेंद्र फरियादी दिनेश सिंह ठाकुर को देखकर गाली देते हुए बोले कि उसे नीचे जो इसने अपने परिवार वालों से हमारी जमीन पर कब्जा करवा रखा है, कई बार समझाने के बाद भी नहीं मान रहा है, कॉमा आज इसे जान से खत्म कर देंगे। धन्यवाद स्टूडेंट्स। यह Dictation 45 वर्ड पर मिनट की गति से तैयार की गई थी। स्टूडेंट्स देखिए, जो भी वर्ड आप पर नहीं बन रहे हैं उनको नोटबुक में नोट कीजिए, बार बार उनकी प्रैक्टिस कीजिए। साथ में यदि आप पर अभी 45 की नहीं बन रही है तो निराश नहीं होना है। जब आपने 40 करी थी तब भी नहीं बन रही थी, लेकिन अब बनने लगी। आप 45 करिए, आप पे बनने लगेगी। और फिर उसके बाद हम आपको अभी 50 वर्ड पर मिनट की भी तैयारी करवाना, ताकि आपका 40 का पेपर निकालने में आपको कोई भी डाउट ना रहे। स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।